असलाम अलेकुम दोस्तों आबिदी स्माइल वीकली मार्की डवाब के साथ हाजिर है लास्ट वीक मेरी मुसरूफियात को ज्यादा थी और जैसा भी आप देख रहेंगे मैं मुबाइल पर बना रहा हूँ अभी लैप्टॉप का एक्सेस नहीं मेरे पास आउट ओफ सेटी लास्ट वीक में जो है मैं आपको यह बता दूँ एक छोटी सी केंडिल बनी थी यह वाली पुलिश केंडिल और इसके पहले बेरिश केंडिल बनी थी तो यह दोनों मिलके एक हरैमी पुलिश पैटन बना रहे थे जिसको जैपनीज में प्रेगनिन वोमेंट बन देजी अगर आपको तोड़ो सा रुटाओं यह थोड़ो सा जुमीन करके आपको बता देता हूं है कि सब्सक्राइब अला तो गया है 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 और दो बारा से आपको बना के बता देता हूं है कि यह वाला पैटन है कि यह वाला बैबुलिश और यह बेरिश एक है यह पैटन मिल गए जो है एक है पैटन मना रहे थे हैं रहे मीजिशन और अभी मैंने आपको पता आया लेकिन इस वीक भी जो है इस वीक की क्लोजिंग बेरिश नोट पर हूई है जो इस पैटन को निगेट कर रहा है तो थोड़ा केरफू लेके काम करें क्योंकि देखें टेक्निकल में हमेशा इंडिकेशन फिर कंफर्मेशन बहुत जरूरी है तो अभी देखना है इसकी कंफ इसकी क्लोजिंग जो है यह जो बिलिश केंडिन की क्लोजिंग थी चालीस हजार के राउंड यहां पर यह इसके उपर होने चाहिए थी कम से कम एट लीस अगर यहां पर भी इसकी क्लोजिंग आती चालीसाजार चाल्सो चालीसार पासह तो हम इसमें मजीद अफसाइड देख सकते थे लेकिन उसकी क्लोजिंग जो है पैंतालीसार सात्सो तीरेेपंद पर यह वीकत की क्लोजिंग होके काम करें यह दूसरा यह सीपियर का लेविल हो सकता है으니까 pela पैली ब्याट यहां से यहां से open भी होती है लेकिन closing जो है अभी फिलाल इसके ओपर ही हो रही है closing at least जैसे नहीं को बताया था 47,000 हो जाए तो बहुत अच्छा है यह वाला level लेकिन 6500 भी होती है तो कुछ उमीद बन सकती है week on week basis पे प्लस market capitalization ठीक है न यहां पर इस हाला कि यह देखिए बिलिश केंडिल फॉर्म होई थी जो मैं को बता रहूं यह वाली पीली वाली लेकिन इसमें जो week on week basis पे 71 billion decrease होई थे market capitalization में से और इस वक भी सुरतया लिया है कि बेरिश केंडिल भी फॉर्म होई है इस week में और 61 मजीद 61 billion और decrease हो गए है तो market capitalization भी obviously देखिए 6700 billion पर आगया है थोड़ा कोशिसर के काम करें 6500 पर फिर आगे यह benchmark के हमारा अकर फिर इसको यह ब्रीज करता है तो फिर आगे ना वापिश 63006 और even 6000 billion रुपीज दियम चाहता हुआ देख सकते हैं मैं अपनी पिछली वीडियो में भी कहता रहा हूं कि कुछ चैनल स्टॉक है पावर सेक्टर के exploration सेक्टर के और refinery सेक्टर के उसी में हम इसमें ज्यादा तर देख रहे है Two better time ki बारी बनते हुए वाकि सारे दूसरे सब जितने भी स्टॉक है वो अपने लोग पे-Low पे आ रहे है लो भी तो लोग जो लेवल है वो भी ब्रेक करते हैं ये नीचे आ रहे। तो उनीस टॉक में काम करें जिसके मैंने को बताएं इनका पी रेशियो अच्छा है डिविडेंड औरियंटिट है फटेलाइजर के बहुत अच्छे है पावर सेक्टर नहीं जो मैं पहले कहता रहूं मेरे वीडियो में देख लें तो उन में आप जो है एक्कुमिलेट कर सकत क्योंकि खास इंवेस्टर का इसमें इंटरस्ट नहीं रहा क्योंकि बाइस परसन इस्टिल ज्यादा है दूसरा पैटल की प्राइसे बढ़ गई हैं तीसरा गैस चार्जिस भी बढ़ने वाले हैं जो उनको डिसकॉन में मिलता था टैरिफ जो था इलेक्रिक का वह विड्र सी बात है जो बड़ी कंपनी है उन पर जो है लार्ज इसके लिए मैनुफेक्टरर ने लेसम जिसे हम बोलते हैं उन पर जो है नेगेटिव इंपक्ट आ सकता है इवन अगर देखें कि अगर यह मौनिटी पॉलिशी अगर आने वाली मौनिटी पॉलिशी में अगर फिर हो रहा है कायबॉर का जो रेट चल रहा है उसके साफ से जो कम से कम जो मैंने भी प्रेडिक्ट किया था कि 100 बेसिस पॉइंट बढ़ने की उमीद है 23% तक लेकिन अंचेंज रहा इस्टेबल रही लेकिन आने वाली मौनिट्री पॉलिशी में हो सकता है फिर 100-200 बेसिस पॉ नजर आ रहा है थूरू केंडिल और टेक्निकली वह तो यही बता रहा है कि लोवर लिवल का जो है ट्रेडर और इन्वेस्टर थोड़ा वेट करेंगे थोड़ा और नीचे अगर उपर किसे नहीं लिया है तो फिर डाउन साइट का वेट करेंगे डाउन साइट पे और मज करने का अच्छे स्टॉक जो है अच्छा इस पर मैंने आपके सीप्यार के साथ साथ जो है यह पिविटल यह पॉइंट भी दिये में ठीक है एक तो 47,000 ठीक है इसका इसका ब्रेकॉर्ड मिलना बहुत ज़रूरी है और फॉर्दर अफसाइट पिर एक हर्डल बीच में आए पिविटल पॉइंट पे वो ताकरिवन 43,600 का लेविल बन रहा है अगर इसको ब्रेक करता है तो फिर नेक्स लेविल जो है जो लोगर लेवले सीपी आर का वो 42,100 31 या 131 यह वाला लेविल 42,140 का यह भी हम देख सकते हैं हो सकते हैं यहां पे भी विक पे भी बन के कोई चल अगर यह ब्रीज करता है इस लेविल को तो फिर 39,700 का वो भी हम रीटेस होता हुआ देख सकते हैं यह वाला लेवल निमापके साथ शेयर करता हूँ यहां पे कई दफ़ा देंगे विक बनी है एक दफ़ा दो देंगे एक विक में तो इसको यह इसने ब्रीज भी किया था क्लोजिंग भी इसके नीचे लेकिन जैसा मैंने अभी बताया कि यह बेरिश केंडल इसको निगेट किया इसी तरह इसको बुलिश केंडल ने निगेट किया तो मार्किट में हमने इसमें मजीद अफसाइट देखा और एक यह स्ट्रॉंग सपोर्ट लेवल भी साबिद हु अगर यह 42,130 यह राउंट विगर में 42,000 कहलें बिरीच होता है तो यह लेवल हम रीटास होता हुआ देख सकते हैं यह वाला लेवल इसको मैं गिरीन गलर देखा ओर 38,300 का लेवल फिर हम दुबारा रीटास होता हुआ देख सकते हैं एक नॉमिंकली मैंने अपसे पहली बे बढन रहे हैं तो मेरे खाल से तो इस वक्त ही हाइर साट पर आप सेल करें मैं नेलास लास मैं सेपा जार्डासमीट मैं बना सकता था वीडियो इससे लास मैंने कर था कि जो है सैल और इस टाइटल भी लिखा था तो अभी जो आपने स्टेडी जी करनी है लेविल्स मैंने आपके साथ शेयर कर दी है ठीक है येलो पिविटल लेविल है और सीपियर के लेविल जो है वीकली बेसिस पर बनाए हुए तो इसमें आप देखें अगर आप इसको नोटिस करेंगे तो अरतीन तीन हजा क्योंकि व फिर इसके बाद 45,000 के राउन बनना है फिर 42,000 के राउन तो इसी के दर्मियान जो है मार्केट मूव कर सकती है और दूसरी बात है कि सप्टेंबर में किसी का इंटर्स नहीं होता है मैं पहली भी कह चुक हूँ ज़ादार इंवेस्टर का इंटर्स होता है हाफ यरली और फ हमारी जन्वरी में आप रेली बनते वे जन्वरी से शुरू हो सकता है यह रेली बनना अभी किसी का इंटर्स नहीं होगा भी लोवर साइट पर ही मार्केट मुझे टेक्निकल यह जो रिफ्लेक्शन है वो यह है कि नजर आ रहा है या साइड बस हो सकती है या पिर और ट्रेट की और इंवेस्टमेंट की स्ट्रेटीजी प्लाइन करें एट्स अल फॉर नाओ टेक कियर गूड लग अला आफिस